नमस्कार किसान भाइयों, मैं आपका किसान मित्र और आप देख रहे हैं MK AGRICHUTER. किसान भाइयों, MK AGRICHUTER में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ग्राफ्टेड टमाटर के बारे में। किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि हम ग्राफ्टेड टमाटर कहां से और किस प्रकार से ऑर्डर कर सकते हैं और कब तक हम ऑर्डर कर सकते हैं। तो किसान भाइयों, बने रहिएगा इस वीडियो के अंत तक और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि इस चैनल में खेती बाड़ी से रिलेटेड वीडियो और ग्राफ्टेड से रिलेटेड सारे वीडियो हम अपलोड करते रहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। किसान भाइयों, शुभम नर्सरी में आपका बहुत बहुत स्वागत है और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टमाटर की खेती के बारे में। किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में हम एक एक करके जानेंगे कि टमाटर की खेती कब और किस प्रकार से किया जाता है, इसका लगाने का जो सही समय होता है वो कौन सा होता है, हम कौन से महीने में टमाटर की खेती करें जिससे हमें नुकसान ना हो बल्कि अधिक से अधिक मुनाफा हो। तो वो सारी जानकारी हम इस वीडियो में देने वाले हैं, तो बने रहिए इस वीडियो के अंत तक। वीडियो पूरी देखिए, क्योंकि अगर आप वीडियो पूरी देखेंगे तो ही आपको पूरी जानकारी मिल पाएगी। और अधिक जानकारी के लिए हम नीचे कॉन्टैक्ट नंबर दे देंगे जहां से आप हमें संपर्क कर सकते हैं। किसान भाइयों, अगर टमाटर की खेती का सही समय की मैं बात करूं तो पंद्रह जून से पंद्रह अगस्त के बीच का होता है। अगर आप टमाटर की खेती करते हैं तो आप जो पंद्रह जून से लेकर पंद्रह अगस्त तक के बीच में आपको प्लांटेशन कर देना है। किसान भाइयों, ये तो रहा एक छोटी सी जानकारी कि हमें ग्राफ्टेड टमाटर कौन से महीने में लगानी चाहिए जिससे हमें अच्छा खासा उत्पादन मिल सके। किसान भाइयों, इसका सही समय है पंद्रह जून से लेकर पंद्रह अगस्त। किसान भाइयों, अगर आप बरसात के महीने में ग्राफ्टेड टमाटर की खेती करना चाहते हैं तो इसके लिए ये बहुत ही अच्छा समय माना गया है। आप पंद्रह जून से लेकर पंद्रह अगस्त के बीच में आपको इसका प्लांटेशन कर देना है। किसान भाइयों, ये तो रहा लगाने का सही समय। अब हम आगे बात करते हैं ये पौधा हमें किस प्रकार से मिल सकता है। किसान भाइयों, पौधा लेने के लिए आपको दो माह पहले ऑर्डर करना पड़ेगा, यानी कि अगर आपको इसकी खेती जुलाई में करनी है तो आपको जो है मई में ही इसका ऑर्डर आपको करना पड़ेगा, यानी कि लगाने से दो माह पहले आपको ऑर्डर करना पड़ेगा। हमने पिछले वीडियो में भी आपको बता रखा है कि किस प्रकार से ऑर्डर करना है और अधिक जानकारी के लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, जिसमें आपको पूरी जानकारी दिया जाएगा कि पौधा कब और किस प्रकार से ऑर्डर कर सकते हैं। जिन भी किसान भाइयों को ग्राफ्टेड टमाटर की खेती करनी है तो नीचे दिए गए नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं और पौधे का ऑर्डर कर सकते हैं। और हमारे बहुत सारे किसान भाई ऐसे हैं जिनका हमेशा से एक प्रश्न रहा है एक कि ये जो ग्राफ्टेड टमाटर होता है या ग्राफ्टेड जो बैगन होता है, क्या इसका उत्पादन उतनी मिलता है जितना कि वीडियो में दिखाया जाता है। तो मैं सभी वीडियो का तो नहीं कर सकता हूं, लेकिन हमने इसकी खेती, टमाटर की खेती और बैगन की खेती जो कि ग्राफ्टेड है, ये हमारे खुद के प्लॉट में लगा हुआ है, आप हमारे वीडियो में जाकर देख सकते हैं। और हमने काफ़ी अच्छा खासा उत्पादन लिया है। हमने जो टमाटर का जो पौधा होता है उसको सात से नौ महीने तक चलाया है और जो बैगन का पौधा होता है उसको जो तेरह महीने तक हमने चलाया है। किसान भाइयों, ये सारा चीज़ डिपेंड करता है आपके मैनेजमेंट के ऊपर कि आपकी खेती आप किस मैनेजमेंट किस तरीके से कर रहे हैं। अगर आपको अच्छा खासा उत्पादन चाहिए, टमाटर का जो पौधा है या बैगन का जो पौधा है इसको आप लंबे समय तक ले जाना चाहते हैं तो इसको आपको मेंटेन करके रखना पड़ेगा, जिससे काफ़ी लंबे समय तक चलेंगे और आपको अच्छा खासा उत्पादन भी देंगे। तो किसान भाइयों, आज के लिए बस इतना ही। वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, जल्द मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय किसान।